Okay, we are back again. Find the value of ZL that will absorb the maximum power and the value of maximum power is. तो ZL की वैल्यू बतानी है जिसके लिए maximum power एब्जॉर्ब करेगा और वो पावर कितनी होगी ये बताना है। तो आ, क्या कैसे निकालते हैं ZL? ZL निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, ZTH। और ये दोनों कॉम्प्लेक्स हैं, ठीक है। तो ZL बराबर क्या होगा, complex conjugate of Thevenin impedance. तो थेवेनिन इंपिडेंस फाइंड करेंगे। अब थेवेनिन इंपिडेंस फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट करेंगे। कौन से सोर्स को, इंडिपेंडेंट को, केवल इन डिपेंडेंट को नहीं छूना, ठीक है, उसको एज इट इज रखना। ये आ गया J one ohm minus J one ohm two V naught, और हमें निकालनी है क्या, जेड टी एच। तो जेड टी एच क्या हुआ, मैं एक यहाँ पे एक सोर्स लगा दे रहा हूँ वी जी, और यहाँ से करंट फ्लो करा दे रहा हूँ आई जी, ठीक है। तो इन दोनों का ही रेशियो मुझे क्या देगा, जेड टी एच, यानी वी जी अपॉन आई जी जो होगा क्या आएगा मेरा, जेड टी एच के इक्वल। अब यहाँ ध्यान से देखो, आई जी आ रही टू वी नॉट करंट इधर से आ रही, तो इसमें कितनी करंट फ्लो होगी इस वाले में, I G plus two V naught, ठीक है। वी नॉट इसके अक्रॉस वोल्टेज है, तो इसके अक्रॉस करंट कितनी हो जाएगी, V naught upon J one, यानी माइनस जे वी नॉट, ठीक है। तो इस वाले में कितनी करंट जाएगी, इस वाले में ये I I G plus two V naught इधर से आ रही थी, उसमें से माइनस जे वी नॉट निकल गई, तो यहाँ पे कितनी आएगी, तो कितनी आ रही थी इधर, I G plus two V naught, उसमें से क्या हुआ, कितनी निकल गई, माइनस जे वी नॉट, तो कितनी बची होगी यहाँ पे, I G plus two V naught plus J V naught. तो इसमें इतनी करंट फ्लो हो रही होगी। इस वाले इसमें लूप में के के वी एल लगाओ तो कितना मिलेगा मुझे, minus V naught plus one into कौन से करंट आई है, I G plus two V naught plus J V naught is equals to zero. यहाँ से वी नॉट की वैल्यू निकालेंगे तो वी नॉट आएगा minus of I G one minus J upon two, ठीक है। तो वी नॉट की वैल्यू आ गई यहाँ से। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, इस वाले लूप में यहाँ से यहाँ से यहाँ से करके मैं क्या लगाऊंगा, फिर अगेन के वी एल लगाऊंगा, तो minus V G plus impedance यानी जे वन, और उसके अक्रॉस करंट कितनी है, उससे जो करंट फ्लो हो रही है I G plus two V naught, यहाँ पर आया plus V naught. V naught की वैल्यू पता है मुझे, मैं इसमें लगाऊंगा तो कितने आएगा मेरा, तो वी जी को मैं इधर ले गया तो is equals to minus J I G plus two into कितना आई है minus I G one minus J upon two plus V naught की value minus I G one minus J upon two. देखो V G I G I G I G, तो मैं आई जी यहाँ से कॉमन ले लूँगा, तो V G upon I G कितना हो जाएगा, यही है हमारा जे टी एच, ये सोल्व होके आएगा one by two plus one by two J, ठीक है। तो जेड टी एच आ चुका है हमारा। हमें चाहिए जेड एल, जेड एल जो होगा वो क्या होगा, complex conjugate of Z T H. जब इसका कॉन्जुगेट करेंगे तो जे से पहले क्या कर देना, बस साइन अपोजिट कर देना, तो हमारा जेड एल जो आ जाएगा कितना आएगा, one by two minus one by two J, ठीक है। ये आ गया जेड टी एच। नेक्स्ट हमें क्या चाहिए, पा-, पावर, जो पावर होगी वो कितनी होगी, मैं यहाँ पे मैं भूल गया लिखना, mod of V T H square upon eight R T H, जब दोनों कॉम्प्ले-, दो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो मुझे आर टी एच चाहिए, आर टी एच यहाँ से आ चुका हमारा, यहाँ से देखो आर टी एच कितना आ गया वन बाई टू ओम। अब मुझे चाहिए वी टी एच, तो वी टी एच निकालने के मैं क्या करूँगा, इसको हटा दूंगा, ठीक है, मैं इसको हटा दूंगा और यहाँ से क्या करूँगा, वी, अ, वोल्टेज फाइंड करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो इसको हटा दिया मैंने, तो ओपन सर्किट वोल्टेज नि-, निकालनी है मुझे वी टी एच, तो ये खत्म हो चुका, ठीक है। तो वी टी एच निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, वी टी एच जब निकालूंगा तो मैं कैसे करूँगा, देखो यहाँ पे, यहाँ माइनस वी नोट, अभी यहाँ पे देखो टू वी नोट करंट फ्लो हो रही है, इसमें ऐसे ही अगेन करंट इसमें कितनी आ जाएगी, जैसे पहले निकाली थी माइनस जे वी नोट। अब देखो यहाँ पे ये तो ओपन है इधर, है ना, ये तो ओपन है इधर को, तो कोई करंट जाएगी नहीं, तो इधर ही आ जाएगी ये टू वी नोट, तो इधर कितनी आ जाएगी करंट इस वाले में, टू वी नोट माइनस इसको करूंगा मैं, कितना हो जाएगा two V naught plus J V naught, इतनी करंट आ गई। अब क्या करता हूं मैं, देखो मैं, मैं केवीएल लगाता हूं इस वाले लूप में, कितना आएगा इस वाले में, ठीक है, minus V naught minus V naught minus V naught और वन से इसमें, सॉरी इसमें माइनस वी नोट वन से इसमें वाली करंट में मल्टीप्लाई करो, two V naught plus J V naught, है ना, प्लस ट्वेल्व, तो two V naught plus J V naught में वन की मल्टीप्लाई करेंगे प्लस वोल्टेज जो दे रखा है इज इक्वल्स टू जीरो। यहाँ से वी नोट जो आएगा सोल्व होके, मैं उसकी वैल्यू लिख रहा हूँ minus six plus J six, V naught की वैल्यू आ गई। अब मैं क्या करूँगा, देखो वी टी एच इस वाले लूप में यहाँ से यहाँ तक लगाऊंगा तो वो कितना आएगा, minus V T H इस वाली minus J one into sorry minus J into two V naught, तो minus J two V naught plus V naught is equals to zero. अब मुझे वी नोट की वैल्यू पता है, ठीक है, तो वी नोट यहाँ से मैंने इधर इसको मैं इधर ले गया, तो वी नोट मेरा यहाँ से मैंने कॉमन ले लिया, कितना बचेगा वन माइनस जे टू, ठीक है। वी नोट की वैल्यू आ चुकी है, कितनी निकाली मैंने अभी, minus six plus J six और वन माइनस जे टू। तो इन दोनों की जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें वी टी एच मिलेगा कितना, सिक्स प्लस जे एटीन। हमें चाहिए उसका मोड, तो मोड कितना आ जाएगा ये thirty six plus three twenty four, तो मोड ऑफ वी टी एच कितना आ जाएगा रूट थ्री सिक्सटी, ठीक है, इतने वोल्ट। तो अब मुझे पी मैक्स चाहिए, पी मैक्स कितना होता है, mod of V T H square upon eight R T H. Mod of V T H square करेंगे तो कितना आएगा three sixty, eight into R T H कितना वन बाई टू, तो इससे ये फोर टाइम्स कैंसिल, फोर से three sixty nine time ninety times cancel, तो ये आ गया नाइन्टी वोल्ट। यानी maximum power जो ट्रांसफर होगी कितनी होगी, नाइन्टी वोल्ट, ठीक है। तो इतनी पावर ट्रांसफर होगी। और हमने देखा कि दोनों किस तरह से इसको क्वेश्चन को कहाँ से आसानी से किया जा सकता है, ठीक है। तो देख लीजिए कोई स्टेप मिस हो गया तो हो तो। ओके थैंक यू, इस वीडियो में इतना ही। ओके थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।